हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बेसन और आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। उसके लिए मैंने यहाँ पे बेसन लिया है, आलू, हरी धनिया, अजवाइन, जीरा, अमचूर पाउडर, समोसा का मसाला है और हरी मिर्च। तो चल रहे हैं इसको बनाने। सबसे पहले हम बेसन डालेंगे। और इसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी डालेंगे। एक कटोरी बेसन में दो कटोरी पानी डालेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसके बाद अजवाइन डालेंगे, जीरा, अमचूर पाउडर, समोसा का मसाला, थोड़ी सी हल्दी, हरी मिर्च, सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें हम थोड़ी सी हींग डालेंगे, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें। इसको अच्छे से फेंटेंगे। इसके बाद हम आलू कद्दूकस करेंगे। आलू को मैंने बॉईल करके छील के रख लिया था। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसको मैंने फेंट लिया है, इसमें गुठली बिल्कुल भी नहीं है। अब चल रहे हैं इसको बनाने। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है, इसमें थोड़ा सा हम घी डालेंगे। घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें जो पेस्ट बनाए थे उसको डालेंगे और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे जब तक हमारा पेस्ट बन के तैयार ना हो जाए, क्योंकि अगर इसको हम चलाएंगे नहीं लगातार तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। अगर गुठलियाँ पड़ जाएंगी तो हमारा नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। इसके बाद इसमें आलू मिक्स करेंगे और इसको भी मिक्स करने के बाद हम लगातार चलाते रहेंगे। इसमें हरी धनिया डालेंगे और इसको भी मिक्स करेंगे। तो पेस्ट बनके हमारा तैयार हो गया है। एक थाली में थोड़ा सा घी लगा के अच्छे से इसको हम फैला देंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा घी लगाएंगे, उसके बाद इस पे हम फैलाएंगे। ना ज़्यादा मोटा फैलाना है और ना ज़्यादा पतला, मीडियम का रखेंगे हम। तो इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा करने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसको हम कट करके फ्राई करेंगे।
पंद्रह से बीस मिनट हो गया, बहुत अच्छे से जम गया है। अब इसको हम नाइफ़ की हेल्प से कट करेंगे। छोटा बड़ा जिस हिसाब से आपको कट करना हो उस हिसाब से आप इसको कट करें। कट करने के बाद इसको हम फ्राई करेंगे। और देख सकते हैं आप बहुत आसानी से निकल रहा है। तो यहाँ पे मैंने घी रख दिया था, घी अच्छे से गर्म हो गया है। एक एक करके इसमें डालेंगे और धीमी आंच में इसको फ्राई करेंगे। एक एक करके इसमें उतने डालेंगे जितने कढ़ाई में आ सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम पे ही रखेंगे। धीमी आंच में इसको हम हर साइड पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी हमारा नाश्ता बन के तैयार है। आप इसको इस मेथड से एक बार ट्राई ज़रूर करना। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको आलू बेसन का नाश्ता कैसा लगा।